हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ बेकफास्ट की एक जबरदस्ट कॉम्बोडे से पी लेकर आई हूँ जिसमें हम बनाने वाले है धाबाय स्टाइल आलू के पराठे साथ में रायता और जबरदस्ट लस्सी तो चलिए फ्रेंट्स ये धाबाय स्टाइल कॉम्बोडे से पी बनाना शुरू करते हैं पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हमें आटा गुंद लेना है तो इसके लिए हमें दो कप गेहूं का आटा लेना है इसमें half cup basin डालना है तेस्ट अकोडिंग नमक डालना है थोड़ी सी अजवाइन थोड़ा सा कलॉंजी डालना है और फिर इसमें 2-3 चाय के चमच refined oil डालना है one pinch healthy powder डालना है थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक soft dough तयार करना है धाबा वाले जो आलू का पराठा बनाते हैं तो उसमें वो basin अट करते हैं जिससे उनके पराठे का टेस्ट अलग होता है और अब हमें stuffing तयार करनी है आलू की stuffing बनाने के लिए हमें boil किया हुआ आलू लेना है आलू ठंडा होना चाहिए और इसे अच्छे से grate कर लें या mash कर लें और अब आधे इंच अधरक के टुकड़े को भी बारी कटके यूज कर सकते हैं या इस तरह से grate करके यूज कर सकते हैं और अब कर दें है आफ टेबॉल स्पून फूण साविट जीराख थवं फ्रलेश्वन क्टि हुई लाल मिर्च fraction कुटा हुआ साबुद धनिया समूख फ़ तेबल स्पून लाल मिर्च पा उटर ओडरावा 2そ भर तेबिल मिर्च mention custard घनिया और्छ ठोड़ा साविग दालना बारिक कटा हुआ प्यास बारिक कटी हुई हरा धनिया और थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल लेनी है आलो में इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और आलो की ये चट पटी से स्टफिंग तयार हो गई है तो इसे एक साइड रख लेना है और अब हमें बनाना है रायता इसके लिए लिए है एक कप दही डाल लिया है टेस्टे कोडिंग नमक थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा भूना कुटा जीरा थोड़ा सा काला नमक और चाट मसाला और अब इसे अच्छे से मिक्स करना है और अब इसमें डाल लेना बारी, कटी हुई प्याज, भारी गटा हुआ खीरा, बारी कटा हुआ टमाटर भारी कटा हरा धनिया, हरी और भारी, अब च्रव करक्रा करते हैं तो यह रायता सकते हैं मगर हम इसे घावार लाखया बनाना है, इसमें मैंने डाल लिया है जीरा और लाल मिर्श का तरका जिससे ये रायता जबरदस्त लगता है खाने में तो चलिए फ्रेंट्स रायता भी हमारा तयार हो गया है आटा भी अच्छे से सेट हो गया है तो इसकी अब हमें लोई बनानी है जितना बर आप पराठा बनाएंगे उतनी बरी आप पहले इसकी लोई बना ले और अब ये देखिए हमें इस तरह से इसे बीच में स्पेस देते हुए आपको पराठे के लिए फिलिंग की जगा बनानी है पराठे के देखिए गुमाते हुए बंद कर लिया है और आप चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि इस पराठे को बेलना कैसे है तो इसे पहले हलके हलके प्रेस करेंगे और इस तरह से इसे दबाएंगे ताकि इसके चारो तरफ स्टफिंग अच्छे से फैल जाए तो आप देख सकते हैं इसे हलके हलके प्रेस किया है मैंने और अब इसे हमें बेल लेना है ये देखिए हलके हाथों से बेलना है आप इसकी साइज अपने एकॉर्डिंग रख सकते हैं आप चाहें तो बड़ा बेले आप चाहें तो छोटा बेले और ये देखिए फ्रेंट्स ना तो पराठे कहीं से फटे हैं और ना कहीं से खराब हुए हैं तो फिर से मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से अगर आप लोई को अच्छे से फैला लेंगे तो इसके अंदर की जो स्टफिंग है वो चारो तरफ अच्छे से फैल जाएगी तो ये देखिए अब इस तरह से हमें बेलना है हलके हाथों से इसे बेलेंगे पराठे न फटेंगे और न खराब होंगे तो बस इसे बेल लिया है चलिए अब इसे हम सेख लेते हैं पराठे को सेखने के लिए तवे को पहले अच्छे से गरम कर लेना है आप चाहें तो नौने स्टिक तवे पर सेख सकते हैं देशी गी का यूज किया है उसके बाद फिर से इसे पलट लेना है और ये देखिए फ्रेंट्स इसे अलटते पलटते मैंने सेका है गैस की फिले मीडियम टू लो करके और इसमें बहुत ही बहतरीन सा गोल्डन कलर आया है और फूले फूले पराठे बनकर तयार हुए हैं ये अब हम बनाते हैं लसी नाने के लिए मैंने एक मिकसर जार में दही ले लिया इसमें डालाए थोड़ा सा चीनी थोड़ी सी आइस और इसे ब्लेंड कर लेना है और एक गलास में इस तरह से डाल लेना है रूफजा रूफजा ऑप्शनल है अगर है तो बहुत ही अच्छा इ यह जबरदस्त तरके वाला राय था साथ में अचार हरी चटनी और फिर इसके साथ लसी तो बस आपका दिन बन जाएगा एक बार आप इस कॉम्बो को जरूर ट्राइ कीजिए फ्रेंड कैसे लगी आपको मेरी यह ढाबा स्टाइल आलू के पराठे की कॉम्बो रेसे पी जड़ आलू कर लगी नापको मारी हमक भी जिसकी स्टाइब ट्वम झालू ऑसके साथ रालूर को जएगागा एक बाएगा ने कॉम्बो है लगी हमकाईल आलू को चाहता है, इस लिसकी साथारी स्टाइल में जई की आलूरा मैं यह चाता है।